मैगी तो आपने हजारों बार बना कर खाई होगी, आज बनाएंगे हम मैगी मैकरोनी, बहुत ही टेस्टी जटपट बन कर त्यार हो जाती है, और इतनी ज़ादा टेस्टी की आप हर बार मैगी और मैकरोनी इसी तरह से बनाना चाहेंगे, यानि ट्विन बन है ये रेसिपी, तो चलिए जटपट से इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं, तो सबसे पहले यहाँ पर देखिए हमें मैकरोनी को उबालना है, उबालने के लिए मैने यहाँ पर पानी लिया है, और उसको अच्छे से उबाल आने तक पकाया है, इसके बाद उसमें नमक और तेल डाला ह एक चमच इसके बाद इस तरह से मैकरोनी को डाल देना है, और इसको अच्छे से पका लेना है, जब तक यह अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाए, या फिर जैसे भी आप मैगी को उबालते हों, उस हिसाब से आप मैगी को उबाल सकते हैं, और अब हमने लिए हैं यहाँ पे ए स्टर्ड सीट्स यानि काली सरसों के बीच, इसको अच्छे से हमें चटक जाने देना है, इसके अच्छे से चटक जाने के बाद यहाँ पे मैंने लिया है, आदा चमच के करीब सफेद तिल, यह उप्सिनल है, अगर आप डालना चाहें तो डाल सकते हैं, वरना आप इसके भी कर सकते हैं, इसके अच्छे से चटक जाने के बाद हम इसके अंदर डालने वाले हैं, यहाँ पे हरी मिर्ची एक हरी मिर्ची ली है, जिसको इस तरह से टुकडों में मैंने काट लिया है, आप चाहें तो यहाँ पे लाल मिर्ची का भी यूज कर सकते हैं, हरी मिर्ची के अच्छे से तड़कने के बाद हम यहां पर डालेंगे एक कटा हुआ प्याज जिसको इस तरह से स्लाइसस में मैंने कट कर लिया है और इसको डालने के बाद हमें इसको अच्छे से भून लेना है यहां पर प्याज हमारा अच्छे से भून गया है अब हम इसमें डालेंगे तो खानी पसंद हो इसको अच्छे से हम एक बार भून लेते हैं टमाटर को बहुत जादा हम इसे सॉफ्ट नहीं करेंगे बस हलका सा इसको भूनना है और इसको अच्छे से भूनने के बाद इसके अंदर हम एड़ करेंगे स्वाद अनसार नमक तो ध्यान रहे थोड़ासा न नमक नहीं डलना है क्योंकि जो मैगी के अंदर पैकेट निकलेगा उसके अंदर भी नमक रहता है अच्छे से एक बार मिक्स कर लेंगे अच्छे से मिक्स करने के बाद देखें यहां पे थोड़ा सा हम डालेंगे कलर के लिए हल्दी पाउडर और अच्छे से एक बार फिर बहर कर पानी लगा रही हो अगर आप एक दम सूपी मैगी खाना पसंद करते हो जिसमें इसका पानी है अलग रहता है तो आप यहां पे थोड़ा ज्यादा पानी लगा सकते हैं मतब 3 कप या 4 कप पानी भी लगा सकते हैं इसमें अच्छे से उबालाने के बाद हम इसके अंद लेखने तब और शुमरे मेगी अरती न के मेकापनी लाइन Elder लुाषय अब शूपड़ मार दीज कर अई मैंतोर मेंमाल तब न बाद जाता है जिसकी अज एक तार मेडरी मेरी आपने लेगेगीफित trasamate इसको इस तरह से प्लेट में निकाल दिया है और इसके बाद हम इसको डालने वाले हैं इस मैगी के अंदर तो यह दिखे मैगी हमारे अच्छे से गल गई है और हम मैकरोनी को इसके अंदर डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे मैकरोनी डालने के बाद इसको एक तुमनिट के लिए अच्छे से फिर से पका लेंगे इससे ये जो हमारा मैगी का मसाला है इस मैकरोनी के अंदर अच्छे से भर जाएगा और एक खाने में बिल्कुल मैगी जैसे हो जाएगी और अब लास्ट में हम इसके अंदर डालेंगे कटा हुआ हरा धनिया हरा धनिया डालने के बाद अच्छे से एक बार फिर से हम इसको चला देंगे जिससे जो धनिया है अच्छे से इसके अंदर मिक्स हो जाए और ये लिजे एकदम हमारी गर्मा गरम मैगी मैकरोनी बन के तैयार है इसको हम निकाल लेते हैं किसी प्लेट के अंदर तो आप भी घर पर जरूर बनाईए ये टेस्टी मैगी मैकरोनी आपको मैकरोनी खाना है तो मैकरोनी खाईए मैगी खाना है तो मैगी खाईए यानि ट्विन वन रेसिपी आपके लिए आज यहां पे मैं लेके आई हूँ बहुत ही टेस्टी लगता है यह खाने में एक बार ज़रूर ट्राइ करें आई होप आज की यह रेसिपी आपको बहुत पसंद आई होगी पसंद आई हो तो हिट दा लाइक बटन और शेयर कीजिए सोसल साइट पर, फेस्बुक पर, ट्यूटर पर, वाटसप पर जहां भी आप लोगों से मिलते जूलते हो बहुत ही जल्द मुलकात होगी आपसे ऐसे एक नई और बहुत ही मज़िदार रेसिपी के साथ तब तक जोड़े रहे वरदान पकवान से आपका दिन शुब हो